गुलाब के पौधे से हमेशा फूल लेने के लिए आज जो मैं आपको घरेलू नुस्खा बताऊँगी और उसके साथ कुछ टिप्स भी बताऊँगी जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। आपका गुलाब हमेशा फूलों से भरा रहेगा और कलियाँ हमेशा बनती जाएँगी जैसा कि आपको दिख रहा है। छोटे से ग्रो बैग में लगा हुआ है दस इंच के और यह पौधा हमेशा फूल देता रहता है। तो पहला टिप्स कि फूल लेने के बाद आपको इसे बिल्कुल हटा देना है। तो यहीं से नए नए ब्रांच आएँगे और वह ब्रांच आप देख सकते हैं कलियों के साथ आएँगे। हर ब्रांच में पौधा जो है कली देता रहेगा। आप देखिए छोटे छोटे से ब्रांच और छोटी छोटी सी कलियाँ और वह कलियाँ फिर बड़े साइज़ की होकर के फूल भी देंगी। तो आपको इस समय सितंबर के महीने में इसको क्या देने की ज़रूरत है ताकि पौधा जो है कली भी अच्छा बनाए, फूल भी अच्छा दे। और कभी-कभी क्या होता है कि इसके पत्तों में बीमारी लग जाती है, पत्ते सिकुड़े सिकुड़े से हो जाते हैं, काले काले से जले जले से लगते हैं और कलियाँ भी खिल नहीं पाती हैं, टूट करके गिर जाती हैं। तो वो जो मैं नुस्खा बताऊँगी उस ये, ये तीन चीज़ें आपको डाल देनी है, बहुत ही ईजिली मिल जाने वाली चीज़ें हैं। इन चीज़ों से आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के वीडियो में इसी विषय पर। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे channel my organic green garden में। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहेंगे कि यदि आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हो तो देखने के बाद लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा ताकि हर लोग घर की चीज़ों से अच्छा खासा लाभ उठा सकें। तो सबसे पहले तो हमको क्या करना है कि इसकी हल्की सी गुड़ाई कर देनी है। देखिए बरसात का सीज़न है और जो मैं कुछ टिप्स भी आपको बताऊंगी उसका भी आपको ध्यान रखना है। टिप्स ये है कि पौधे में हमेशा मॉइस्चर बना करके रखिए, इसको ज़्यादा पानी नहीं चाहता है। तो गुलाब को यदि आप अधिक पानी देंगे तो पौधा बीमार हो जाएगा और उसकी पत्तियों में जो लीफ कर्ल वायरस की बीमारी होती है, पत्तियां जली जली सी रहती हैं, हमेशा देखने में अच्छी नहीं लगती हैं, तो वो बीमारी इसमें लग जाएगी। ज़्यादा पानी आपको बिल्कुल नहीं देना है, पौधा उससे कली भी गिरा देगा, फूल भी नहीं खिल पाएंगे। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद दूसरा चीज़, जैसे ही पौधा, जैसे ये फूल खिल जाए तो इसके बाद क्या करना है, जब फूल आप तोड़ लें, मुरझा जाए, तो यहाँ से आपको इसको कट करके हटा देना है। यह चीज़ें आपको करनी है। तो इस ये करने के बाद अब हम जो है तीसरा चीज़ इसमें खाद दे देते हैं। कैसे हमें खाद देना है, क्या करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो इसमें देखिए बहुत ज़्यादा हम मिट्टी नहीं डाले हैं, मिट्टी और गोबर मिक्स करके डाले हैं, नीचे पत्ते वगैरह डाले हैं, इससे पौधे की ग्रोथ भी अच्छी है। अभी बिल्कुल ये नया पौधा है, अभी और ग्रोथ वाला बनेगा। तो देखिए यह है, यह तीन चीज़ों में क्या क्या है।
यह है सरसों की खली, ईजली आपको मिल जाएगी। अगर आपके घर नहीं होगी तो यह मार्केट में जहाँ पशु का चारा वगैरह मिलता है वहाँ आसानी से बहुत ही सस्ते दामों में मिलती है। तो सरसों की खली आप ले लीजिए और एक छोटा टुकड़ा ले लीजिए। अगर 10 से 12 इंच का आपका गमला है तो इतना बड़ा टुकड़ा पर्याप्त है। उसके बाद यह तो इसे करना क्या है आपको, इसका लिक्विड आपको नहीं बनाना है, आपको सिर्फ और सिर्फ इसी में इस तरह से दबा देना है। मैं बहुत ही ईजिली गार्डनिंग बताती हूँ, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। यह धीरे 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 अपना जो मिनरल्स छोड़ेगा, इसके हर रूट्स को मिलेंगे। जब जब आप पानी डालेंगे तो उससे बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता जाएगा। तो आपको ऐसे ही डाल देना है। यदि आपको बहुत जल्दी है तो आप इसका लिक्विड बना करके भी डाल सकते हैं 24 घंटा रखने के बाद। एक डेढ़ लीटर पानी में मिला करके ही आपको डालना है, लेकिन मैं हमेशा ऐसे ही डालती हूँ। दूसरी चीज़ ये ले लेना है आपको, यह है फिटकरी। फिटकरी आपको एक गमले का माप मैं बता रही हूँ। अगर छोटा सा गमला है जैसे हमारा है तो आप ये दो छोटे छोटे टुकड़े ले लीजिए, या इतना बड़ा ज़्यादा ज़्यादा यह पाँच ग्राम फिटकरी होगा, आधा चम्मच पीसने पर या आधा चम्मच होगा। तो इस तरह से इसे भी आप दबा दीजिए यहाँ। अब ये भी अपना एसिड इसमें छोड़ेगा। यह भी सरसों की खली भी हल्की एसिडिक होती है, बहुत अच्छे इसमें मिनरल्स और कैल्शियम पोटेशियम भी होते हैं। साथ ही साथ ये सबसे अच्छी चीज़ यह है बेकिंग सोडा, जो कि हम बहुत सारे चीज़ों में देते रहते हैं। उसका यह रिजल्ट होता है कि यदि हम खाद और फर्टिलाइज़र डालते हैं तो फंगस वगैरह लगने से यह बचाता है, यह बहुत ही अच्छा होता है। तो यह ले लेना है हमें आधा चम्मच, एक गमले का माप है, छोटा गमला है तो आधा चम्मच लीजिए। गुलाब में यह रामबाण का काम करता है, तो आप इस चीज़ को डाल दीजिए। गुलाब में बेकिंग सोडा डालना बहुत ज़रूरी है। अब इस तरह से इसको घोल लीजिए, तुरंत ही घुल जाएगा। ये हमारे किचन में आसानी से मिल जाता है। अब एक से डेढ़ लीटर पानी में आपको इसको डालना है, जितना बड़ा आपका गमला रहे। यदि आपका बारह इंच तक का गमला है तो आधा चम्मच, उससे बड़ा है तो आप एक चम्मच ले सकते हैं। उसके बाद आप एक से डेढ़ लीटर पानी ले करके इसको चारों तरफ से इस तरह से डाल दीजिए, ताकि इसके सारे रूट्स को मिल जाए और ये धीरे धीरे जो है गल जाएगा। फिर फिटकरी और सरसों की खली। उसके बाद क्या होगा, ऐसा पानी डालिए कि पानी बाहर न निकले, पानी इसी में रह जाए। आपके पौधे को बहुत अच्छा जो है मिनरल्स मिलता जाएगा धीरे धीरे और आपका पौधा हमेशा फूलों से भरा रहेगा, कलियों से भरा रहेगा, किसी भी प्रकार की बीमारी इसको नहीं लगेगी। यदि पत्तों में उस तरह की बीमारी हो जाती है, लीफ कर्ल वायरस वगैरह जैसे लग जाते हैं, कभी-कभी सिकुड़ जाते हैं, तो आप बेकिंग सोडा को का छिड़काव भी हल्का सा इस पर कर सकते हैं मैग्नीशियम सल्फेट डाल करके। बहुत ही अच्छा आपका पौधा खूबसूरत स्वस्थ बना रहेगा और हमेशा कलियों और फूलों से भरा रहेगा। तो उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ। तब तक अपने पौधे का ध्यान रखिए। Thanks for watching.